इस वीडियो रिलेटेट टू स्पोकन इंग्लिस कोर्स तुड़े वी आर गोईंग तू लर्न अबाउट दिमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन तो लेट्स स्टार्ट दोस इसका हम हिंदी में वे पड़ते हैं जब भी आप हिंदी की सेंटेंस देखेंगे तो वहां दोस का जो हिंदी वर्जन है वो वे लिखा हुआ पाएंगे दोस का प्रियोग दूर की दो या दो से अधिक वस्तूओं या वैक्तियों को बताने के लिए प्रियोग किया जाता है यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि कोई भी वस्तूओं जो प्यूलर होने होनी चाहिए दो या दो से अधिक हो या फिर कोई व्यक्ति हो और वह कैसी होनी चाहिए दूर में होनी चाहिए पास में नहीं दूर में होनी चाहिए और वह प्यूलर होना चाहिए कोई भी वस्तू हो सकता है या फिर कोई व्यक्ति हो सकता है वहाँ पे हम दोस का प्रियोग करते हैं क्योंकि हमको पता है कि यह प्यूलर है इसलिए यहाँ पे हम helping वर्फ आर का प्रियोग करेंगे और हमें noun मतलब संग्या प्यूलर बहुवचिन का रूप में प्रियोग करेंगे यदि हम इसका English structure देखा जाए तो दोस प्लस आर helping वर्फ है प्लस noun का हम प्यूलर हम प्रियोग करेंगे एक बार देख लेजे दोस का हिंदी मतलब वे होता है इसका प्रियोग दूर में रखी हुई दो या दो से अधि वस्तू हो सकती है या व्यक्ति हो सकते हैं उसे इंडिकेट करने के लिए बताने के लिए या दर्साने के लिए प्रियोग करते हैं इसमें helping वर्फ और नाउन का हम प्यूलर मतलब बहुवच्छन रूप की प्रियोग करेंगे तो चलो देख लेते हैं कुछ एक्जाम पर वे अवारा लड़के और लड़किया हैं दोस आर वेगेबॉंट वोईस एंड कर्ल्स दोस आर वेगेबॉंट कर्ल्स एंड कर्ल्स वे बिना पुलाय महमान हैं दोस आर अनिविटेट गैस्ट दोस आर अनिवाइट गैस्ट वे पालतू जानवर हैं दोस आर अनिविटेट दोस आर पैट एनिमल्स, वे रसीले आम हैं, दोस आर जूसी मैंगोस, हम इसका निगेटिव वर्जन देखते हैं, तो हमें यहाँ पे एक और चीज एश्टरक एड़ करना पड़ेगा, वो है नौट, दोस प्लस आर प्लस नौट, प्लस नौट, वे जावरुक नागरिक नही है, दोस आर नौट अवेर सेटीजन, दोस आर नौट अवेर सेटीजन, हम इंट्रगेटिव मतलब कॉस्च्चन वाला फॉर्म देखेंगे, तो इसमें हेल्पिंगोर पहले आ जाता है, और साथ में कॉस्चन मार्ट भी एड हो जाता है, इस इंगलिस स्ट्रक्चर आर प्ल तो आर पहले आ जाएगा क्योंकि हम कॉस्चन है, आर दोस आवेर सेटीजन, आर दोस आवेर सेटीजन,